नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड उन्नीस हज़ार तीन, उन्नीस हज़ार चार सौ ही बोल सकते हैं हम इसको, और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड चौवालीस हज़ार अठारह पे। अब यहाँ पे हमें समझना है, देखो आज भी एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली है। नॉर्मली मार्केट क्या है, अगर फ्लैट खुल के गिरता तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती थी, बट यहाँ पे क्या है गैप डाउन के साथ यहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटी बनती नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या है गैप डाउन खुलने के बाद मार्केट थोड़ा सा वॉलेटिलिटी ज़्यादा दिखाता है और ट्रेंड कम बनाता है। तो वॉलेटिलिटी में हमेशा क्या होता है कि आपको बहुत फ्रीक्वेंट ट्रेड करनी पड़ती है, मतलब आप बाय करो प्रॉफिट निकले तुरंत एग्जिट कर लो, तो आप ज़्यादा देर होल्ड नहीं कर सकते ऑप्शंस को as a option buyer. Selling में कोई दिक्कत नहीं है, आप सेलिंग में थोड़ी देर होल्ड कर सकते हैं, but as a option buyer आप ज़्यादा होल्ड नहीं कर सकते। तो अगर हम करंटली ऑप्शन चेन डाटा को देखें तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है उन्नीस चार सौ की कॉल पे काफ़ी तेज़ी से ओपन इंटरेस्ट बढ़ के आया है, 81 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। पुट पे करीब 85 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है कि मार्केट में जो कॉल राइटर्स हैं वो नीचे की तरफ शिफ्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को यहाँ पे अंडरस्टैंड करते हैं। तो सबसे पहले अपना लॉजिक सब एक्सप्लेन कर लेते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट ने वन मिनट का हाई बनाया, वन मिनट का लो बनाया और ये हमें कह सकते हैं पाँच मिनट का लो मिल चुका है। अब जाहिर सी बात है पाँच मिनट के लो के नीचे ट्रेड करेगा तो नेगेटिव रहेगा, जब तक इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है इसको हम पॉजिटिव मान सकते हैं। डे हाई का टारगेट हमारे लिए यहाँ पे ओपन रहेगा। बट प्रॉब्लम क्या है कि नीचे से ऊपर जो बाइंग आती है वो बहुत स्लो आती है, ध्यान रखना। मैं ये नहीं बोल रहा कि आ नहीं सकती, डेफिनेटली आ सकती है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट लेवल है, फिर एक गैप है, गैप को भी फिल कर सकता है, बट थोड़ा सा इसको अब हॉल्ट करना पड़ेगा, तब उसके बाद ये रिकवरी दिखाना स्टार्ट करेगा। बट एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, यहाँ से ऊपर की जब ट्रेड ले रहे हो तो ये अगेंस्ट द ट्रेंड है, तो आपको थोड़ी सी कम क्वांटिटी में ट्रेड लेना है। मीन्स अगर यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस भी जाए तो आपको कोई ज़्यादा बड़ा लॉस ना हो, यानी ज़्यादा बड़ी ट्रेड प्लान नहीं करनी है। जब ऊपर से नीचे आता है तो हम बड़ी ट्रेड प्लान कर सकते हैं, क्योंकि वो हमारे ट्रेंड के साथ रहती है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो सेम चीज़ बैंक निफ्टी में भी हुई है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको क्या देखना है, ये आपका वन मिनट का हाई था, ये आपका वन मिनट का लो था और ये हमारा पाँच मिनट का लो हमें मिल गया है। चाहो तो आप इस कैंडल का लो भी आप मार्क कर सकते हो। इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है, पॉजिटिव है, डे हाई का टारगेट यहाँ पे ओपन है। धीरे धीरे वो हो सकता है ये यहाँ पे इसको अचीव करने की कोशिश कर सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। फिर ये गैप भी है इतना बड़ा, जो गैप क्रिएट किया हुआ हो सकता है फिर ये चवालीस हज़ार दो सौ तक भी चला जाए। बट वही चीज़ है, अगेंस्ट द ट्रेंड ट्रेड ले रहे हैं हम तो कम क्वांटिटी में ट्रेड लेंगे। जब ऊपर से नीचे मार्केट आएगा यानी डे हाई तोड़ के डे लो की तरफ आता तो हम थोड़ा सा एग्रेसिव प्लान कर सकते थे, क्योंकि ट्रेंड है। ये अगेंस्ट द ट्रेंड ट्रेड है, मतलब ये अगेंस्ट द ट्रेंड का मतलब क्या है कि हो सकता है ये उन्नीस हज़ार चार सौ तीस तक जाए, वहीं से रिवर्स कर जाए, तो थोड़ी सी कम क्वांटिटी में ट्रेड करना है। ठीक है, इतना आप समझ लीजिए। और जब तक कि अगर आप बाय साइड पे ट्रेड नहीं लेना चाहते हो तो यहाँ पे देखो सिंपल सी चीज़ है, यहाँ से गिरेगा थोड़े से चांसेस कम है और फर्दर गिरने का, क्योंकि ऑलरेडी 130 पॉइंट नेगेटिव है, ठीक है। यहाँ से गिरेगा फिर उन्नीस हज़ार चार सौ सत्तर पचहत्तर तक जाएगा या साठ तक जाएगा, वहाँ से फिर सपोर्ट लेके ऊपर आ सकता है। तो थोड़ी सी वॉलेटिलिटी रहेगी। तो आज के दिन में जो भी करो थोड़ी सी कम क्वांटिटी में ही करिएगा, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे डाउ फ्यूचर 111 पॉइंट, नैस्डैक फ्यूचर करीब 53 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहे हैं। Over the night US market में काफ़ी शार्प गिरावट देखने को मिली थी, तो हमारा ट्रेंड भी यहाँ पे नेगेटिव बन सकता है, तो थोड़ा सा इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखिएगा। बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है और अगर ये नीचे की तरफ चलना स्टार्ट हुआ तो बैंक निफ्टी आपको पता ही है ईजिली यहाँ से तीन चार सौ पॉइंट और भी गिर सकता है, बट ऑलरेडी अभी 400 पॉइंट डाउन है, तो यहाँ से 200 पॉइंट फर्दर ये गिरेगा वो थोड़ा सा मुश्किल बन जाता है क्योंकि अब ऑलरेडी डाउन है, ठीक है ना। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।